इंडिया में लगबग 57% महलाएं अपने मोटापे को लेके परिशान है लेकिन वो जिम भी नहीं जा पाते हैं वरकाउट भी नहीं कर पाते हैं और अपने खान पीने का ध्यान भी नहीं रख पाते हैं क्योंकि उनके पास बहुत सारी responsibility होती है गर की होती है फाइमली की होती ह husband के होती है अपने सास्वसूर की होती है लेकिन अगर आज का इस वीडियो आप देखेंगे तो आप ज़रूर अपना weight कम कर पाएंगे उन्हें पता नहीं होता है किस तरह से weight कम होता है लेकिन हर कोई यही सवाल होता है कि आपको यह करना चाहिए ओ करना चाहिए लेकिन जो वीडियो में बताऊंगा या हर कोई वर्काउट नहीं कर पाता है हर कोई महलाएं जो जिम नहीं जा पाती है या घर में फैमिली मेंबर होते हैं जोएंट फैमिली में रहते हैं उन्हें सरम आती है लेकिन वर्काउट नहीं कर पाता है लेकिन गबरानी के बात नहीं पहला जो टिप्स है अगर आप वेट लोस करना चाता है तो काडियो और एरोबिक एक्सरसाइज ज्यादा इंपोर्डेंट है लेकिन यहां पर बात यह है कि हर एक महलाएं जिम नहीं जा सकती लेकिन आप रनिंग करने गार्डन में जा सकते हैं या आप जो है चल सकते हैं या वाकि जलाएं जिम जा सकती नहीं तो आप फिर बहुत ने अगर आपके पास टाइम है तो गर पे कर सकते हैं अब बात करते हैं दूसरी चीज़ें वह है आपको चूज करना है गुड फूड और बीवरेजिस मत như आपको सही चीजों का सेवन करना है जैसे कि सोडा हो गया है कोल्डरिंग वगेरा है आपको बिल्कुल भी नहीं लेना है अगर आप वेट कम करना चाते हैं तो इसको अवड़ करिए इसकी जगाद जूस वगेरा लीजे जो तीसरा टिपस है वो इंक्लूड है फाइबर इन योर डाइट आपको फाइबर डाइट में लेना जरूरी है क्योंकि फाइबर के अंदर क्या होता है पाचन सक्ती होती है जिससे आपका जो भी खाना होता है अच्छे से डाइजस होता है आपको एक दिन में लगबग 30-35 ग्राम जो है आपको फाइबर लेना होता है एक मनुष्य के सरीर में अगर आप इसे यूज करते हैं जैसे फूर्ट से एपल हो गए है और सो गए इन में बहुत मात्रा में फाइबर होता है अगर आप इने यूज करते हैं तो आपका खाना अ नगरा है इनको यूज करिये अब बात करते हैं next tips के बारे में agreement की जिसों का ध्यान रखना tips number 4 eat high protein ब्रेकफास्ट प्रोटीन ब्रेकफास्ट करना है आपको प्रोटीन ब्रेकफास्ट इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ क्योंकि प्रोटीन ब्रेकफास्ट करने से आपका वेट लॉस होता है प्रोटीन मदद करता है आपका वेट लॉस करने में जैसे कि और सो गया है आप जो है एक का यूज कर सकते हैं और ब्रॉकली का यूज कर सकते हैं बहुत सारी जो चीजे वेजेटेरियन है वह आप यूज कर सकते हैं चीज के अंदर भी प्रोटीन होता है फ्रूट्स के अंदर भी थोड़ा मात्रा में प्रोटीन होता लेकिन आपके हेल्थ बेनिफिट के लिए स्किन के लिए और weight loss के लिए काफी अच्छा है अगर इन चीजों का follow करते हैं तो definitely आपका weight कम हो जाएगा अब बात करते हैं next tips के बारे में आपको किन चीजों का ध्यान रखना होगा जो आप weight loss करना चाहते हैं तो आपको good sleep लेनी है मतलब आपको अच्छे से 7-8 गंटे आपको सोना है कभी जापके आपकी जो weight है और कम हो जाएगा क्योंकि इस ताइम पर आप क्या हो कोई भी activities नहीं करते हो आपको जो सरीर होता अच्छे से digestion होता है जो भी आप खाना खाते हो अच्छे से पाचन होता है लेकिन आप जो है कुछ सोचते रहते हो या आप बिजी रहते हो तो आपका weight कभी भी कम नहीं हो पाएगा आपको कुछ चीजों का ध्यान रखना पड़ेगा हरी चीज़े है green vegetable इनको खाना पड़ेगा बात करते हैं 68 more veggies मतलब आपको क्या करना ज्यादा से ज्यादा वेजीटेबल खाना है ज्यादा से ज्यादा वेजीटेबल से आपको खाना जैसे कि green salad हो गया green सबजी हो गयी आपको वेजीटेबल ज्यादा से ज्यादा यूज करना अगर आप अपना weight लॉस करना चाता है आपको अवेड करना है जंक फूड जैसे की फास फूड हो गया पीजा, बर्गर, गोल गपे इन चीजों को आपको अवेड करना है इसकी जगा वेजेटेबल खाई है जिसके अंदर मल्टी विटाइमिन होता है फाइबर होता है एंटी अक्सिडेंट होता लेकिन यहाँ पर परेशानी की बात यह थी हर कोई कर नहीं पाता है लेकिन आपको क्या करना अगर 7 number tips जो stay active stay active मतलब आपको क्या है थोड़ा सा busy रहना busy रहना यानि घर के कुछ कामों में busy रहना जैसे का आप जिम नहीं जा पते हैं कोई बात नहीं है गर के कामों में आप busy रह सकते हैं जैसे कि जारू हो गया पोता हो गया आप यह तो walking करने जा सकते हैं अगर जिम नहीं जा सकते हैं आने के बाद walking करने जाए थोड़ा सा गूमिये घर के अंदर ही चक्कर मार रहे अगर आप बाहर भी नहीं निकल सकते हैं जिन महलाओं को problem है लेकिन आप active रहे और बहुत सारी चीज़ा है जैसे कि आपकी जो गार है थोड़ा सा दूर parking करें ताकि आपको चलना हो जाए और लिप्ट की बज़ाए आप सीडियों का यूज जरूर करिए तो आपका weight control जरूर होगा आप इन चीज़ों को avoid ना करिए इन चीज़ों को आपको करना है जैसे कि आपकी गारी थोड़ा दूर parking कर लिया तो थोड़ा चलने को हो जाएगा और आप लिप्ट की बज़ाए आप जो है सीडियों से चड़ना पसंद करिए तब ही आपका weight कम हो पाएगा आप इन चीज़ों को ध्यान रखिए और थोड़ा सा चलने वाली activities में रखिए आप बिजी रहिए और घर पे थोड़ा सा कुछ workout करिए अगर आपके पास gym नहीं जा सकते हैं ट्रेड मिल नहीं है कोई दिक पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करेगा जाहिन